जय मसीह की एंड गुड मॉर्निंग। आज सुबह प्रभु का वचन हमारे लिए आमोस का किताब अध्याय तीन आयत तीन, the book of Amos chapter three verse three आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ। यदि दो मनुष्य परस्पर सहमत ना हो तो क्या वे एक संग चल सकेंगे? यहाँ पर एक सवाल है हमारे सामने कि अगर दो लोग सहमत नहीं है तो क्या वो साथ-साथ चल पाएँगे? इसका मतलब ये है, अगर दो लोग साथ-साथ चलना चाहते हैं तो उनके बीच में आपसी सहमति होना जरूरी है। अगर सहमति नहीं है तो वो लोग आगे बढ़ नहीं पाएँगे, वो लोग बीच रास्ते में ही अलग-अलग होकर अपने-अपने रास्ते ले लेंगे। उदाहरण के लिए हम लोग हस्बैंड वाइफ, पति पत्नी का एग्जाम्पल लेते हैं। शादी से पहले वो लोग एक सहमति में आते हैं कि हम लोग शादी करेंगे, एक साथ जीवन बिताएँगे, और शादी के समय पर वो लोग आपस में एक प्रॉमिस करते हैं, एक वाचा को बांधते हैं, और वो ये है कि हम लोग जीवन भर आपस में वफादार रहेंगे, एक दूसरे से प्रेम करेंगे, एक दूसरे का ख्याल रखेंगे। इस प्रकार का एक सहमति में वो लोग आते हैं और फिर वो लोग एक नई शुरुआत को करते हैं और जीवन के अंत तक वो लोग इसी रिश्ते में आगे बढ़ते हैं। इसका मतलब है दो लोग सहमत होते हैं तब जाकर वो लोग आगे चल सकते हैं। मेरे प्रियो, अगर हम लोग आत्मिक विषयों में इस बात को अपना ले, इसका मतलब है अगर मैं प्रभु के साथ साथ चलना चाहती हूँ तो ज़रूरी है कि मैं परमेश्वर के साथ सहमति में आ जाऊँ। और क्या है परमेश्वर के साथ सहमति में होना? प्रभु के साथ साथ चलना है तो मेरे लिए ज़रूरी है कि मैं परमेश्वर की इच्छा के अनुसार चलूं, उसमें मेरी इच्छा नहीं चलेगा। परमेश्वर के वचन को मैं मानूं, परमेश्वर जो कहता है उसी मार्ग में मैं चलूं। मैं बीच में प्रभु से नहीं बोल सकती प्रभु ये रास्ता अच्छा नहीं है या फिर ये रास्ता कठिन है, मुझे इस मार्ग में नहीं चलना है, मुझे आसान मार्ग में चलना है कर कर मैं नहीं बोल सकती हूँ। पति पत्नी जब एक वाचा बांधते हैं तो जीवन भर के लिए वो लोग बांधते हैं। बीच में कभी हस्बैंड वाइफ से या वाइफ हस्बैंड से नहीं बोल सकते हैं कि दो दिन के लिए हम लोग ये वाचा को तोड़ देते हैं, हम लोग किसी और के साथ रह लेते हैं, फिर वापस एक साथ आएँगे, ऐसे कभी भी वो लोग नहीं बोलते हैं। मेरे प्रियो, तो प्रभु के साथ जो हमारा रिश्ता है कितना ज्यादा महत्वपूर्ण है। हम कभी भी प्रभु के साथ हमारा रिश्ता को तोड़कर अपनी इच्छा के अनुसार हम नहीं बढ़ सकते हैं।
प्रभु के साथ साथ चलने का मतलब है कि परमेश्वर के वचन के अनुसार चलना। हमारी रीति, हमारा सोच, हमें जो सिखाया गया है वो बातें बहुत अलग होगा, लेकिन उन सारी बातों को छोड़कर हमें परमेश्वर का वचन को पढ़कर ये समझना है कि परमेश्वर हमें कैसे चलने को कहता है। प्रभु के साथ साथ चलना है मतलब क्या है। एक आयत आपके सामने मैं रखना चाहती हूँ, पहला यूहन्ना पहला अध्याय और सातवीं आयत, First John chapter one verse seven. यहाँ पर इस प्रकार लिखा है, पर यदि जैसा वो ज्योति में है वैसे हम भी ज्योति में चले तो एक दूसरे से सहभागी रखते हैं। आगे का मैं नहीं पढ़ रही हूँ, उसी पर हम लोग फोकस करेंगे। यीशु मसीह ज्योति है तो हम भी ज्योति में चले। तो हमें कैसे चलना है? यीशु के साथ साथ चलने का मतलब है कि हम ज्योति में चले। इसका मतलब हमें अंधकार के साथ कोई लेना देना नहीं है। हमें झूठ के साथ, धोखा के साथ, गलत बातों में, व्यभिचार, गुस्सा, लालच इत्यादि जितने भी पाप है उसके साथ हम लोग नहीं चल सकते हैं। किसी और के प्रति नफरत को रखकर हम यीशु के साथ नहीं चल सकते हैं। यीशु ज्योति है और वचन में लिखा है कि हम भी ज्योति में चले। मेरे प्रियो, कितना ध्यान देना पड़ेगा। यीशु के साथ साथ चलना मतलब हमें बहुत केयरफुल होकर हमारे जीवन को आगे बढ़ाना है। जैसे हम चाहते हैं वैसे नहीं जी सकते हैं। एक और आयत को आपके सामने मैं रखना चाहती हूँ, कुलुस्सियों की पत्री दूसरा अध्याय और छठवीं आयत, Colossians chapter two verse six. यहाँ पर हम इस प्रकार पढ़ते हैं, अतः जैसे तुमने मसीह यीशु को प्रभु करके ग्रहण कर लिया है वैसे ही उसी में चलते रहो। हमें प्रभु में होकर चलते रहना है। इसका मतलब क्या है कि हमें प्रभु में बने रहना है। यूहन्ना पंद्रहवीं अध्याय में हम पढ़ सकते हैं, यीशु मसीह कहता है, मैं सच्ची दाखलता हूं और तुम डालियां हो। हम डाली हैं, हम वो ब्रांच है जो दाखलता के साथ जुड़ा हुआ है। अगर हम वो दाखलता के साथ जुड़े नहीं हैं तो हम वो डाली हैं जो नीचे गिरा हुआ पड़ा है, वो सूख जाएगा, वो मर जाएगा और अंत में किसी काम के लायक नहीं रहेंगे, सिर्फ जलाया जाने के काम में आएँगे। लेकिन अगर हम वो डाली है जो दाखलता के साथ जुड़े हुए हैं, बने हुए हैं, तब हम फलवंत हो सकते हैं। वो है प्रभु के साथ साथ चलने का मतलब। मेरे प्रियो, आज हम लोग इस बात पर ध्यान दें कि प्रभु के साथ साथ चलना मतलब हमारे लिए एक बहुत आशीषित पदवी है, लेकिन साथ में बड़े सावधान होकर हमें चलना है, क्योंकि हमारा दुश्मन शैतान हमें गिराने की कोशिश में है। वो चाहता है कि हमारा और प्रभु का बीच का रिलेशनशिप टूट जाए, हम अपनी मार्गों में चले और इसलिए हमारे मन में अलग-अलग बातों को कहता है, देखो ये कितना आसान है, वैसे करने से और ज़्यादा अमीर होंगे, वैसे करने से ज़्यादा जल्दी तुम आगे बढ़ पाओगे। और सारी झूठी बातें देखकर हमको टेम्पटेशन, प्रलोभन में डाल देगा, ताकि हम प्रभु के साथ-साथ का रिश्ता को तोड़कर हम अपनी मार्ग में चले। लेकिन हम प्रभु के बच्चे हैं, हम प्रभु से प्रेम करते हैं। आज हम ये निर्णय लें, प्रभु जीवन के अंत तक मैं आपके साथ-साथ चलना चाहती हूँ। आइए हम लोग प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, आज का वचन के लिए मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु जी। प्रभु जी, हम आपके साथ साथ चलना चाहते हैं, लेकिन हमारी इच्छा नहीं प्रभु, हमारा रास्ता नहीं, हमारी रीति नहीं प्रभु जी, सब कुछ आपके इच्छा के अनुसार हमारे जीवन में होने पाए। हम मिट्टी है प्रभु, आप कुम्हार है प्रभु जी। आप हमें रूप देना प्रभु जी, हमें ऐसे बर्तन बनाना प्रभु जी जिससे आपकी महिमा प्रकट हो पाए परमेश्वर पिता। प्रभु जी, आपकी नाम की महिमा हमेशा हमेशा हमारे जीवन के द्वारा होने पाए। आपने हमारी प्रार्थना सुन लिया, इसलिए धन्यवाद। आदर और महिमा आपको देते हुए यीशु के नाम से हम मांगते हैं, आमेन। गॉड ब्लेस you all. जय मसीह की।